हाई दोस्तों सुरू करते हैं Walkability Part 2 तो आज का हमारा पहला वर्ड है Startle Startle का मतलब होता है चौकना या फिर चौकाना Example है She was doing something and then I startled her वह कुछ कर रही थी और मैंने उसे चौका दिया दूसरा वर्ड है हमारा Crawl Crawl का मतलब होता है हाथों और घुटनों के बल चलना जैसे कि एक बच्चा चलता है Example है A baby is crawling बच्चा हाथों और घुटनों के बल चल रहा है तीसरा वर्ड है हमारा Tunnel Tunnel का मतलब होता है सुरंग Example है A train is passing through the tunnel Rail सुरंग से गुजर रही है सौथा वर्ड है हमारा Attribute Attribute का मतलब होता है जिम्यदा ठहराना या फिर मत्थे मरना Example है You attributed this all on me तुमने यह सब मेरे मत्थे मर दिया पांचो वर्ड है हमारा Barricade Barricade का मतलब होता है रुकावट, आड़ या फिर रोड़ा Example है Laziness is the barricade in the way of success आलस सफलता के रास्ते में रुकावट है चटा वर्ड है हमारा Exegrate Exegrate का मीनी होता है बढ़ा चड़ा कर कहना Example है He is exaggerating himself But he is nothing वह अपने आपको बढ़ा चड़ा कर बता रहा है मकर वह कुछ नहीं है साथो वर्ड है हमारा Immoral Immoral का मतलब होता है चरितरहीन या फिर बदचलन Example है Ria's boss is immoral since she wants to leave her job Ria का boss चरितरहीन है इसलिए वह अपनी job छोड़ना चाहती है आठवा वर्ड है हमारा fluctuate fluctuate का मतलब होता है गटना बढ़ना या फिर उतार चड़ाव होना Example है Mukais is a businessman His income keeps fluctuating Mukais एक वेपारी है उसकी कमाई घटी भढ़ती रहती है 9th word है हमारा abet Abet का मतलब होता है उकसाना या फिर बहकाना Example है You abetted me To fight with Ram तुमने मुझको राम से लड़ने के लिए उकसाया था 10th word है हमारा toil Toil का मतलब होता है परिश्रम करना या फिर कड़ी मेहनत करना Hard work की जगह आप Toil का यूज भी कर सकते हो Example है People are toiling in the field लोग खेत में कड़ी मेहनत कर रहे हैं तो आज के लिए इतना ही Hopefully आपको वीडियो अच्छी लगेगी So please share it And also subscribe to the channel Thanks for watching it Have a good time कर दो